हेलो फ्रेंड्स इस वीडियो के अंदर हम अरेंज मेन्यू के अंदर जो हमारे पास ये ग्रूप की ऑप्शन है जैसे कि आप देख सकते हो अभी ये हाइलाइटिड नहीं है अन ग्रूप है अन ग्रूप ओल, कमबाइन, ब्रेक अपार्ट, लॉक अबजेट, अनलॉक अबजेट, अनलॉक अबजेट, अनलॉक अबजेट इन ओप्शन को हम डिस्कस करने वाले हैं तो सबसे पहले आप देख सकते हो मैंने ये कुछ अबजेट शेप बना रखी है और मैं इनको एक दू ग्रूप में लेना चाहता हूँ, अगर आपने इनको एक ग्रूप में लेना है तो पहले इन सभी को स्लेट कर लीजिए, जैसे ही आप इनको स्लेट करोगे उसके बाद आपने अरेंज मेन्यू में जाना है और ये ऑप्शन है ग्रूप, शॉर्टकर्ड की है, कंट्रोल प् तो जब आप इनको मूव करोगे, तो ये सारे इकठे मूव करेंगे, और अगर आप इनको छोटा करोगे, या साइज इंकरीड डिक्रीज करोगे, तो सभी ये ग्रूप के अंदर इंकरीड डिक्रीज होंगे, ये बेनिफिट है ग्रूप बनाने का, और अगर आपने इनको ungroup करना है तो arrange के अंदर जाईए ये option है shortcut की भी use कर सकते है control u ungroup all तो अब आप देखोगे अगर आप इनको अलग-लग करना चाहें अलग-लग कर सकते हो क्योंकि ये ungroup हो चुके है यानि अलग हो चुके है तो आप ऐसे इनको ungroup भी कर सकते है और ऐसे ही माल लीजिए हमने इनको group किया एक बार फिर से दोबारा group करेंगे shortcut की control g और हमने इसके अंदर फिर एक बार कुछ नया shape यानि नया एक object डाला ये देख सकते हो नया object डाल दिया ये एक और इदर डाल देते हैं और अब मैं इनको फिर से एक बार ये ये तो मैं group कर चुका हूँ ये देखिए अब मैं इनको भी साथ में group कर देता हूँ यानि के दूसरी बार मैं इनको group करने जा रहा हूँ पहली बार किया तीन object को अब मैंने ये दो object और group कर दिये और अगर मैं इनको अब अगर मैं ungroup करूँगा तो क्या होगा पहले ये जो अभी मैंने group बनाया था ये दो नए ellips रखे थे ये इनको ungroup करेगा अगर मैं ungroup all कर दूँँगा तो जितनी बार भी मैंने इस object को group में लिया पहले मैंने आपको देख सकते हो तीन object लिये और फिर दो बाद में add किये तो ये सबी को एकी बार में ungroup कर देगा लेकिन यहां से ungroup से अकेले ungroup से ये पहले ये दो circle को ungroup करेगा और फिर दोबारा अगर मैं ungroup का use करूँगा फिर जो बाकी तीन object हैं उनको ungroup करेगा अगर आप एक बार में ही सारे object ungroup करना चाहते हैं तो आप देख सकते हो ये सारे के सारे ungroup हो चुके हैं तो ऐसे हम ये option यूज़ करते हैं और अगली option है इसके अंदर हमारे पास combine की जैसे ये देखिए ये मैंने एक rectangle लिया और ये ellipse लिया इनको मैं combine करना चाहता हूँ इन दोनों को select कीजिए तो आप चाहें arrange के अंदर जाकर ये देखिए combined की option activate हो गई है control L तो ये combined और group में यही फरक है ये देखिए क्या फरक है group के अंदर दोनों object को group में लेगा लेकिन combined के अंदर जो पीछे का object है ये देखिए student जो दोनों का common part है वो white हो जाएगा और जो दोनों का अपना separate part है वो जो पीछे का object है same color का अगला object हो जाएगा ये देखिए ये जो दोनों का common part है ये देखिए ये जो common part है दोनों का common और ये उपर का जो separate part है ये उपर का separate part ये पीछे के background का जो color है उसके साथ मैच हो जाएगा और जो दोनों का common part है वो white हो जाएगा यानि group और combined में यही फर्क है ग्रूप में क्या करता है? ग्रूप में friends क्या करता है? ये दोनों object को combined करेगा लेकिन group करेगा लेकिन दोनों को अपने object में यानि जो दोनों का अपना color है वो भी same रहेगा दोनों को combined नहीं करेगा object को group करेगा लेकिन combine नहीं करेगा लेकिन अगर आप combined का use करते हैं चलिए एक बार फिर combine का use करेंगे अगर आप combine का use करोगे तो इस तरीके से जो common part है वो white हो जाएगा और जो separate part है वो पीछे का जो object है ये आप कह सकते हो जो पहला object है उसके color के वो object हो जाएगे तो इस तरीके से ये combine यूज करते हैं और अगर आप ये combine जो है उसको break करना चाहते हो आप चाहते हो ये combine ना करें तो ये option है shortcut की control के इसके उपर click कर दीजिए तो ये देखिए ये दोनों object को अलग-अलग कर देगा तो ऐसे हम इनको अलग भी कर सकते हैं और आगे option है इसके अंदर friends lock object जैसे माल लिजिए आपने ये एक object बनाया और यहाँ पर इसको रख दिया ये object यहाँ रख दिया इसको आपने यहाँ रख दिया इसको आपने यहाँ रख दिया अब आप इनको यहाँ पर lock करना चाहते हो आप चाहते हो कि ये object ना तो यहां से हिले ना ही इनके अंदर कोई changes की जा सके हम इनको यहां पर lock कर देना चाहते हैं तो आपने इस object को select करना है जिसको lock करना है और ये lock object पे click कर दीजिए अब ये देखिए ये छोटे छोटे से lock बन गये है ये object हमारा lock हो गया है अब आप इसको उठा कर इधर उधर नहीं ले जा सकते ना ही इसके अंदर कोई changes कर सकते हैं ना ही इसका color change हो सकता है ये देखिए इसका color भी नहीं change हो सकता इसको आप increase decrease भी नहीं कर सकते ये लोग हो चुका है और ऐसे ही अगर आपको इसको भी लोग करना है arrange के अंदर जाके लोग कर दीजिए इसको भी यानि जितने भी आपने object अपने इस current document पे बनाए हैं उनको आप लोग कर सकते हो ये देखिए आप लोग कर सकते हो ठीक है और ऐसे ही अगर आपने ये जो object लोग किये हैं अगर आपने माल लीजिए ये जो object मैंने अभी select किया इसको आपने अकेले को unlock करना है तो आप इस object जिस object को आप unlock करना चाहते हैं उसको select कर लीजिए उसको unlock object के द्वारा unlock कर सकते हैं और अगर आपने सारे के सारे object एक ही बार में unlock करने हैं तो इस option पे click कर दीजिए unlock all object तो सारे के सारे object one time में ही unlock हो जाएंगे जैसे ये देखे मैंने one time में ही unlock कर दिये अब ये सारे object unlock हो गए है आप इनको move भी कर सकते हो इनके color भी change करना चाहे color भी change कर सकते हो जो भी आप इन पे option apply करना चाहे आप apply कर सकते है